तो जैसा कि आपने थमनेल देखी लिया होगा उत्तर प्रिदेश का जो बजट आया है कल 18 फर्वरी को उससे संबंदित जो भी हाइलाइट्स रहेंगे आज इस वीडियो में हाइलाइट्स डिसकस करेंगे और कल एक वीडियो आएगा most probably सुवे सुवे आजाएगा तो उसमें हम जो भी questions फॉर्म होंगे उनके बारे में डिसकस कर लेंगे तो आपको ये वीडियो भी बौच करना है और second वीडियो जो आएगा part 2 वो भी बौच करना है तो देखते हैं इसकी क्या-क्या highlights रही है तो उत्तर प्रदेश बजट 2020-21 का रहेगा तो उत्तर प्रदेश बजट का कुल करोड में बजट कितना रहा है तो 5,12,860 करोड रुपए का तो बजट रहा है बरतमान में और अगर पूछा जाए लास्ट बजट कौन सा था मतलब पिछली साल जो बजट था वो कितना था तो 4,89,701 करोड रुपए का बजट था और पिछले बजट से जो यह वाला बजट है इसमें 6.46% की बड़ोतरी देखी गई है और यह अव तक का सबसे बड़ा बजट भी बाना गया तो यह बहुत अच्छी बात है तो यह हमने इस अर्थात हम कह सकते हैं बजट सब्द की उत्पत्ति फ्रांसी सी सब्द वायो गेट से हुई है और बजट का अर्थ राजस्थ या धन के आय और उसके वेई की सूची से होता है जो भी आपकी मनी है उसका कितना संचय हुआ है कितना व्य हुआ है पतलिब कितना खर्च एक और उसके हरे किगना मोचा के अब भात करेंगे हाईलाइट्स क्या रहे है तो इसमें हमने कुई भी क्वेश्चिन फार्म न ain aumenten kya सारी हाइण डिसकस करेंगे कल का JV का सुवे या साम तक तो उसमें आपको सारे क्वेश्चिंस फॉर्म में मिल जाएगा पूरा बीड् वान्टित रासी है थो इतना तो आपको पता है यूपी जी यूपी बजट हम डिसकस कर रहे हैं तो यह तो पता है कि यूपी से संबंधित बजट के बारे में डिसकस करें इस वीडियो के अंदर तो आपको यहाँ पर अगर हमने नई भी लिखा है बजट 2020 उत्तर प्रदेश बजट 2020 के मैं मनरेगा के लिए कितनी राशी आवंटित की गई है तो आप समझ जाएगा मनरेगा के लिए आवंटित राशी राशी कितनी है चार चार करोड रुपए हमारे भारत का जो पोशन लेवल है वो काफी खराब है इस चीज को ध्यान में रखती है उन्होंने पोशन अवियान के लिए चार चार करोड रुपए दिये है अयुद्या एरपोर्ट एवों पाइटन विकास के लिए उन्होंने कितनी राशी दिये उसके सौंदरी करण के लिए 95 करोड रुपए दिये है जेवर एरपोर्ट के लिए भी इन्होंने रुपए दिये है ठीक है बाराणसी में कासी बिसुनात मंदर के सौंदरी करण के लिए कितनी राशी आवंटित की गई है नेक्स्ट क्वेश्चन है अठारा मंडलों में अटल आवाशी विद्यालों की स्थापना के बजट 2020 बन में दी गई धनराशी कितनी है तो 270 करोड है अब एक क्वेश्चन यहां से यह बन जाएगा कि कितनी मंडलों में अटल आवाशी विद्याले खोले जाएंगे अठारा म बंदेलखंड बिंद चेत्र में पाइप पेजल योजिना के लिए आवंटित की गई धनराशी कितनी है तो वह 33 करोड रुपए स्वास्ते के लिए 15,690 करोड रुपए की धनराशी जो है आवंटित की गई है नेक्स्ट आपका हाईडाइट है 13 नई medical college खोले जाएंगे उत्तरप्रदेश के अंदर 13 नई medical college खोले जाएंगे चτιकिस्दा सिछा के लिए दिए गाये जो कि पिछले बज़त से 760 करोड रुपए अदेक है।侏 119 करोड रुपए के लिए दिए गाये हैं। जो तेरा करोड रुपए दिए गाये हैं वो ट्रामा सेंटर वा सिवल प्रियाग राज मेरट को जोड़ेगा अब जो गंगा एक्सप्रेस वे है वो प्रियाग राज और मेरट को जोड़ेगा और इसकी जो दूरी होगी जो किलोमीटर होगा वो 637 किलोमीटर होगा ये ओके नेक्स्ट आपका कोश्यन है चार जार सार सो 731 करोड रुपए से चाई परियोजिनाओं के लिए दिये गए हैं पहली बार पराली प्रवंदन के लिए 300 करोड कि कोहरा हो गया तो पराली प्रवंदन के लिए जब सुप्रीम कोड ने फटकार लगाई है तो सुप्रीम कोड की बात को ध्यान में रखते हुए इनोंने पराली प्रवंदन के लिए 300 करोड रुपए इस बार ये खर्चा करेंगी उस पर प्रवंद करेंगी कि इससे उत्साहन योजना तथा युद्धिमिता विकास अभियान के तैत हर जिले में युवा हब बनाया जाएगा ठीक है इसके तैत क्या होगा युवाओं को द्योगों पर MSME माइक्रो स्मॉल मीडियम इंटर प्राइजिज एकाईयों में ओन जॉब ट्रैनिंग देकर पचीस सो रुपए प्रित्मा बत्ता दिया जाएगा इसमें पंद्रा सो रुपए क्या होगा केंदर सरकार देगी और हजार रुपए जो है राजी सरकार देगी इसके लिए यूप डेटा एक्जेक्स इसलिए बता रहा है क्योंकि जब यूपी आरों के एक्जाम अगर किसी ने लिखा हुआ है लास्ट इयर तो उन्होंने अगर दिया होगा तो उसमें यही पूछा गया है कि जो हमारा बजट आया है उसमें जो गन्ना की खेती हुई थी उसमें कितना प्षेट जाद है तो जो कल वीडियो आएगा आपको सब देखने को मिल जाएंगे इसलिए पार्ट तू अप जरूर देखेगा ओके नेक्स्ट आपका पॉइंट है तीन सो करोड़ परशदी स्कूल के बच्चों को मुफ्त जूते मोजे बाश वाश्वेटर प्रदान करन जाएंगे जूते मोजे स्वेटर और यूनिफॉर्म के लिए ओके उनीस सो नब्वे करोड़ रुपे दिये जाएंगे स्कूल में जो मिद्धे मील वित्रण होता है जो भी भोजन दिया जाता है उसके लिए 621 करोड़ ब्यांग जन पैंसन योजिना के लिए दिये गए है 50 करोड़ राजकिये पॉलो टैक्निक का भवन निर्माड करने के लिए दिये गए हैं 20 करोड़ से राजकिये माध्यमिक विद्यालों का भवन निर्माड एवं विस्तार किया जाएगा 294 करोड़ रुपे संस्कृत सिक्षा के लिए दिये गए है 381 करोड़ रुपे ग्रीन को उत्तब्रदिस का मैंचेस्टर भी कहते हैं ओके नेक्स्ट कुशन है पंद्रा करोड रुपए जो हैं बाराडसी और मेरट में सूटिंग रेंज के लिए दिये गए हैं नेक्स्ट आपके लिए बनेगा बीस करोड रॉ लॉ यूनिवरसिटी के लिए दिये गए हैं प्रिय जानपुर में जहां भी सबसे उप्यूक्त जमीन मिलेगी बही ये स्कूल खुल जाएगा तो इसके लिए बजट में 20 करोड रुपए की बिवस्ता की गई है सैनिक स्कूल बनेगा उत्तर प्रदेश के अंदर ये चार सहर है इन जगे कहीं बनेगा जहां उन्हें जमीन करोड रुपए देवी पाटन और बस्ती मंडल में इंजिनरिंग कॉलेज की स्थापना के लिए दिये जाएंगे अब देवी पाटन मेला से आपको याद आना चाहिए बस्त्रावस्ती में है देवी पाटन मेला लगता है ये कई वार कॉश्चन में आया हुआ हुआ भी है अब योगी राज में जो बजट में अब योगी राज से मतलब यह है कि हमारे उत्तर प्रदेश के जो मुख्य मंतरी है उनका नाम है आदित्ययोगी नाथ योगी आदित्ययोगी नाथ होके हमने उल्टा पोल दिया ओके तो अदित्योगी नाथ है वो सरी योगी आदित्य जब से वो आई हुए हैं तो क्या बजट में आ रही है 17-18 में जो रहा था बजट में वो रहा था जिसमें बढ़ोतरी हुई थी उसमें 10.87% की हुई थी और 2018-19 में जो बढ़ोतरी हुई थी वो 11.36 की हुई थी 2019-20 में जो बढ़ोतरी हुई थी 11.97% की हुई थी तो इसमें जो बजट था वो था 4,89,701 करोड रुपए का अब 2020-21 में 5,12,860 करोड का बजट आया हुआ है जिसमें पिछले बजट से 6.4% की बढ़ोतरी देखी गई है और यह अब तक का सबसे बड़ा बजट है तो यह आज के जो भी हाइलाइट से वह अग जो पार्ट तू आएगा उसमें जितने भी क्वेस्टन्स फॉर्म हो रहे होंगे तो वह वीडियो आप जरूर देखेगा ओके थैंक्स फॉर वाचिंग